हेलो दोस्तो हमारी दुनिया बहुत ही बड़ी है जहां तरह तरह के अजीबो गरीब रहस भरे पड़े हैं दोस्तो कुछ को तो सुलजा लिया गया है लेकिन सैकडो रहस आज भी अंसुलजे हैं जिनने सुलजाने की बहुत कोशिस की गई लेकिन आज तक कोई समाधान नहीं निकल पाया दोस्तो आज मैं आपको ऐसे ही कुछ अंसुलजे रहसों से रूबरू कराऊंगी जिनके बारे में जादेतर लोग नहीं जानते होंगे तो चलिए सुरू करते हैं नमबर वन तैराखी के दोरान गायब हो गए आउस्ट्रेलिया के परधान मंतरी जी हाँ दोस्तो हेराल्ड होल्ड 22 महीने तक आउस्ट्रेलिया के परधान मंतरी रहे उन्हें आखरी भार चेवियड बीच पर देखा गया था दोस्तों उस समय वो वहां तैराकी का आनंद ले रहे थे किन उसके बाद अचानप हो वहीं से गायब हो गए उन्हें ढोडने के लिए पुलिस आउस्ट्रेलियन नेवी डाइवर्स और एयर फोर्स हेलिकॉप्टर्स भी लगाए गए लेकिन हेराल्ड का कोई निसान नहीं मिला जी हाँ दोस्तों चिली में घोष्ट हाउस नाम से मसूर एक जगा है जहाँ एक छेंच का नरकंकाल पाया गया था इस नरकंकाल के दाथ पत्थर जैसे मजबूत थे बहुत सारी रिसर्च की बाद यह मान लिया गया था कि वह कंकाल इंसान का ही था लेकिन सवाल यह उठता है कि इतने छोटे इंसान के दाथ कैसे हो सकते हैं पर दोस्तों आज भी यह रहे संसुलजा ही है जी हां दोस्तों साल 1866 में बाथ कंट्री के रंकिन में अचानक से मीट के टुकडे गिरने लगे थे नेवार्क सायंटिफिक एस उसीएसन ने इन टुकडो की जाच करके यह पाया कि यह टुकडे घोड़े या किसी नोजाज जियू के हैं लेकिन असलियत किसी को पता नहीं चल पाई और यह रहस भी आज तक अंसुलजा ही रहा दोस्तो देविल स्केटल नाम से परसिद इस छेद में नदी का आधा पानी समा जाता है लेकिन आज तक दुनिया का कोई भी वैज्ञानिक और विज्ञानिया पता नहीं लगा पाया कि आखिर इतना पानी जाता कहां है और यह भी एक अंसुलजा रहस्य है दोस्तो कहा जाता है कि 1518 में इलसासे के स्ट्रासबर्ग में डांसिंग प्लेग फैला था यह एक ऐसी बिमारी थी कि जिसमें लोग कई महीनों तक बिना रुके डांस करते रहें इस दोरान कई लोगों की मौत, हार्ट अटेक और स्ट्रॉक्स की वज़े से हो गई थी किन दोस्तो इस प्लेग की रहस्य से कभी परदा नहीं हट पाया और यहाँ आज भी एक अंसुलजा रहस्य है तो दोस्तो इन अंसुलजे रहस्यों के बारे में जानकर आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के लिए मेरे यूटूब चैनल फैक्ट्स एंड जी के वर्ल्स को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट्स करें जादर से जादर सेयर करें और वेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहें